पाउनकुमार विशुजीत सब दो बता है जो टैंक्स है और मिसाइल जो अर्जोतय है Leather और हमारे यहां पर कहसे हैं कि जो सबसे बड़ा रोल क्योंकि फीजिकली आपके हाथ में सिर्फ remote रहता और इस remote या पिर आप कह सकते हैं कि जो गैजस के दम पे आप अपने दिमाग का यूज करते हुए कैसे सामने वाले को हरा पाते है तो यहां पर एक robowar का एक बिल्कुल कह सकते हैं कि अलग से द्रिश्य और और इस द्रिश्य में आप देख पा रहे हैं कि कैसे अभी एक दूसरे को हराने की कोशिस और इस हराने की कोशिस में यहाँ पर देखना होगा कि कोन फाइट जीत पाता है काफी दिलसफ मैच रहेगा और देखिए स्टूडेंट्स ने कितना अच्छे कलाकारी दीए मतलब हर एक मैच को जीतने के लिए आपको जो रोबोट तयार करना होता है मशीन्स टेकनोलोजीज और उसको कह सकते हैं कि उसमें जो सॉफ्टवेर है वो भी बिल्ट करना पड़ता है कि कौनसा कैसा सॉफ्टवेर होगा क्या करेगा कैसे आप दूसरे को हराएंगे क्या टक्ठिस रहेगी क्या स्ट्रेटीजीज रहेगी देख सकते हैं और एक से एक अच्छे एक से एक अच्छे रोबो एक से एक अच्छे रोबो आपके सामने यहां पर देख पारे हैं। जो भी आप इसके अंदर टेक्नोलोजी यूज करते हैं आप उनको तोड़ फोड़ सकें जहां क्रश करना होता है सामने वाले के टेंक को आप जितना क्रश कर पाएंगे इतना ही जल्दी आप डिवीट कर देंगे सामने वाले को तो अलग से देखें यह देखें यह वाले रोबो दोनों के दोनों ही अलग हैं है ना देखें कैसे मदलब इसके अंदर टेक्नोलोजी जो सामने वाले को हराने में आपकी हल्प करते हैं सो भई आजगल कह सकते हैं कि एक जो फीजिकल आपकी पावर है उसका जमाना नहीं रहा तो यहाँ पे अगर आप माइंड और मशीन टेक्नोलोजी के साथ में खेलना जानते हैं और आपको पता कि कैसे टेक्नोलोजी का यूज़ कर रहे हैं लेकिन भई आप सबी को पता है एक चीज़ और बता दे यार थोड़ा सा मतलब एक पनी यह है इगर आपकी टेक्नोलोजी से आपके टेंक तबाह हो गए तो वहाँ पे फीजिकली पावर भी आपके पास में होनी जूरूर है सब्सक्राइब आपके टेक्नोलोजी पास में हो गए है दोनों ही तरफ से एक इक्वल पावर को यूज़ किया गया था सब्सक्राइब आपको पसंद आया होगा तो कैसा लगा यह भी मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर गया आप जूरूरू बताएगा मिलता नेक्स विए में तिल दन बवाई तेक केर